नमस्कार, Chanakya IAS academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल पूछे गए प्रश्न के साथ। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह है कि निम्न कथनों की सत्यता पर विचार करें। पहला कथन, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का मुख्यालय पेरिस में है और यह कथन सत्य है। दूसरा कथन, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम पर्यावरण मंत्रालय द्वारा वर्ष 2019 में प्रारंभ किया गया, यह कथन भी सत्य है। तीसरा कथन, गाफा कर एक प्रकार का पर्यटन कर है, यह कथन गलत है। यहां जो गाफा जी ए एफ ए, यह एक डिजिटल टैक्स है जो गूगल, एप्पल, फेसबुक और अमेजन पर लगाया जाता है। तो सही विकल्प है इसमें क्या? ऑप्शन ए, मतलब पहला और दूसरा कथन सत्य है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर, और ये रहा आज का पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है बैक टू फ्यूचर, और इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से, और यह संपादकीय gs paper 2 में शामिल विषय द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक समूह और भारत से संबंधित और अथवा भारत के हितों को प्रभावित करने वाले करार के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है भारत और अमेरिका के मध्य हालिया हुए 2+2 वार्ता। तो सबसे पहले हम यहां पर यह देखते हैं कि आखिर 2+2 वार्ता क्या है। तो दो देशों के बीच रक्षा और विदेश मंत्रियों के स्तर पर या रक्षा और विदेश सचिवों के स्तर पर जो वार्ता होती है उसे हम कहते हैं 2+2 वार्ता। अब यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि भारत किन-किन देशों के साथ 2+2 वार्ता करता है। तो तीन देशों के साथ, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ। अब देखिए, अमेरिका के साथ जो 2+2 वार्ता होती है उसकी रूपरेखा 2017 में तैयार हुई थी और पहली वार्ता हुई थी 2018 में नई दिल्ली में, दूसरी वार्ता हुई थी 2019 में वाशिंगटन में और तीसरी वार्ता जो अभी हुई है 2020 में नई दिल्ली में। जापान के साथ भी 2+2 वार्ता, और यह वार्ता जो होती है वह मंत्री स्तर की वार्ता होती है। जबकि ऑस्ट्रेलिया के साथ भारत का जो 2+2 वार्ता है वह अमेरिका और जापान से थोड़ा भिन्न है, क्योंकि यहां ऑस्ट्रेलिया के साथ 2+2 वार्ता सचिव स्तर का होता है। अब हम बात करते हैं अद्यतन 2+2 वार्ता। यह जो लेटेस्ट 2+2 डायलॉग हुआ है वह हुआ है नई दिल्ली के हैदराबाद हाउस में, और इसमें जो महत्वपूर्ण समझौता हुआ है उसका नाम है बीईसीए, यानी कि basic exchange and cooperation agreement. इस समझौते के अंतर्गत दोनों देशों की सेनाओं के द्वारा गोपनीय सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाएगा।
इसके अलावा जियो स्पेशियल सहयोग के क्षेत्र में भी वृद्धि होगी और इससे लाभ यह होगा कि क्रूज, बैलिस्टिक मिसाइल आदि के क्षेत्र में मिलिट्री एक्यूरेसी बढ़ेगी। अब यहां यह महत्वपूर्ण है कि अमेरिका अगर किसी देश के साथ बेहतर सैन्य संबंध स्थापित करता है तो फिर अमेरिका उस देश के साथ चार समझौता अवश्य करता है। इन चार समझौते में से एक समझौता बीईसीए को हमने देख लिया है। अब हम बात करते हैं शेष तीन समझौते की। इसमें पहला समझौता है जिसका नाम है general security of military information agreement. 2002 ईस्वी में इस समझौते पर हस्ताक्षर हुआ भारत और अमेरिका के बीच में, और बाद में इसके अंतर्गत औद्योगिक सुरक्षा अनुलग्नक को शामिल किया गया। इस समझौते के द्वारा भारत और अमेरिका के रक्षा उद्योग आपस में गोपनीय सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। दूसरा समझौता जिसका नाम है logistic exchange memorandum of agreement, 2016 में इस समझौते पर भारत और अमेरिका के बीच में हस्ताक्षर हुआ और इस समझौते के अंतर्गत दोनों देशों के द्वारा एक दूसरे के सैन्य सुविधाओं के उपयोग की अनुमति प्रदान की गई है। तीसरा समझौता जिसका नाम है communications compatibility and security agreement, और इस समझौते पर 2018 ईस्वी में भारत और अमेरिका ने हस्ताक्षर किया और इस समझौते के द्वारा भारत अमेरिका से उन्नत संचार उपकरण को प्राप्त कर सकता है। अब जो टू प्लस टू वार्ता हाल ही में संपन्न हुई है तो इसके कई आयाम हैं और उन कई आयामों में से एक आयाम है क्वाड। देखिए, भारत टू प्लस टू वार्ता किन देशों के साथ संपन्न करता है? तो अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। इस प्रकार यह क्वाड देश हैं। और अगर क्वाड देशों की नीति चीन को लेकर क्या है, अगर उस पर हम गौर करें तो हम यह देखते हैं कि अमेरिका पूर्वी एशिया में चीन को नियंत्रित करना चाहता है। वहीं ऑस्ट्रेलिया के संदर्भ में अगर हम देखें तो ऑस्ट्रेलिया के अवसंरचना प्रोजेक्ट, राजनीति पर चीन की रुचि काफी बढ़ रही है और वहीं ऑस्ट्रेलिया के विश्वविद्यालयों पर चीन का काफी प्रभाव है। और यही कारण है कि ऑस्ट्रेलिया ने चीन के साथ अभी भी कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को बनाए रखा है। वहीं अगर हम जापान की बात करें तो जापान और चीन के मध्य क्षेत्र विवाद मौजूद हैं और अर्थव्यवस्था के स्तर पर अगर हम देखें तो जापान की अर्थव्यवस्था चीन के साथ व्यापार पर निर्भर करती है। अब अगर हम भारत की बात करें तो हमें यह पता है कि एलएसी पर चीन और भारत के बीच गतिरोध मौजूद है। वहीं हिंद महासागर में चीन के प्रभाव में वृद्धि हो रही है और भारतीय विनिर्माण उद्योग की निर्भरता चीन पर है।
तो क्वाड के देशों की अगर हम देखें चीन के साथ संबंधों को, तो उसमें बहुत संतुलन बनाए जाने की आवश्यकता है। मतलब ये कि जहां चीन के प्रभाव को रोकना है, वहीं चीन के साथ संबंध में संतुलन को भी बनाए रखने की आवश्यकता है और इसी रणनीति को क्वाड के देशों के द्वारा अपनाया जा रहा है। और देखिए किस प्रकार की नीति अपना रहे हैं। तो मालाबार नौसेना अभ्यास में क्वाड के चारों देशों का शामिल होना, और हमें यह पता है कि इस बार ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल हो रहा है। वहीं देखें कि भारत के बाद जो अमेरिकी विदेश मंत्री हैं वो मालदीव, श्रीलंका और इंडोनेशिया की भी यात्रा करेंगे। और ये जो दोनों मालाबार नौसेना अभ्यास और अमेरिकी विदेश मंत्री का मालदीव, श्रीलंका और इंडोनेशिया की यात्रा करना, ये कहीं ना कहीं एक संतुलन और प्रतिसंतुलन की नीति है। किसके विरुद्ध? चीन के विरुद्ध। वहीं आगे अगर हम दूसरा आयाम देखें तो वह दूसरा आयाम है अमेरिकी चुनाव परिणाम। अब इस अमेरिकी चुनाव परिणाम के अंतर्गत अगर ट्रंप जीतता है तो चीन के साथ जो तनाव है वह तनाव जारी रहेगा और इस तनाव में भारत अहम साझेदार की भूमिका निभा सकता है। किसके साथ? अमेरिका के साथ। वहीं जो पॉम्पियो मतलब अमेरिकी विदेश सचिव हैं, उनकी अगर हम बात करें तो उन्होंने यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में भारत के स्थायी सदस्यता के दावे का समर्थन किया और भारत ईरान का जो संयुक्त उपक्रम है चाबहार बंदरगाह पर, तो उसमें प्रतिबंध जो लगे हुए हैं उसमें छूट की भी इच्छा जताई है। लेकिन अगर मामला पलट जाता है, मतलब यह कि अगर अमेरिकी चुनाव परिणाम आते हैं और उसमें बिडेन अगर जीतता है, तो फिर चीन के साथ जो कारोबारी तनाव है उसमें कमी आएगी। और अगर चीन के साथ कारोबारी तनाव में कमी आएगी तो कहीं ना कहीं भारत की भूमिका जो अहम साझेदार की हो सकती है तो उस भूमिका में भी कमी आएगी। फिर वहीं ईरान परमाणु समझौता जिसको कि ट्रंप ने एकदम से नकार दिया है, फिर नए सिरे से उसमें भी शुरुआत हो सकती है। और हमें यह पता है कि भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा ट्रंप की वकालत की गई है, तो उससे यह भी हो सकता है कि जो अभी अमेरिकी प्रशासन में भारत की पैठ बनी हुई है, तो डेमोक्रेट प्रशासन में भारत की पैठ क्या हो जाएगी, वह कमजोर हो जाएगी। तो अब भारत की रणनीति क्या हो जानी चाहिए, यह भी एक तीसरा आयाम है। तो देखिए, महाशक्ति के साथ गठजोड़ के लिए उठाए गए जो कदम है वो कदम तो अभी सही है, लेकिन भारत के लिए यह भी जरूरी है कि क्षेत्रीय पहचान को भी मजबूती मिले और इसी क्षेत्रीय पहचान को मजबूती देने के लिए भारत सरकार के द्वारा मालाबार अभ्यास में ऑस्ट्रेलिया को शामिल किया गया ताकि हिंद महासागर और हिंद प्रशांत क्षेत्र में सुरक्षा को और बेहतर किया जा सके। वहीं जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है उसके शासन प्रमुख की मेजबानी की जो बात भारत के द्वारा की गई है, तो वो कहीं ना कहीं चीनी आक्रामकता के बीच एक कूटनीतिक परिपक्वता का परिचय दिया है भारत ने। अब क्षेत्रीय पहचान को मजबूत करने की आवश्यकता इसलिए भी है क्योंकि अगर हाल के वर्षों पर भारतीय भारत का अगर हम संबंध पड़ोसी देशों के साथ देखें तो नेपाल के साथ संबंध है उसमें भी तनाव है और वह तनाव है सीमा विवाद को लेकर।
श्रीलंका के साथ संबंध भी उतने अच्छे नहीं है, उसमें भी गर्मजोशी का अभाव है, जिसका कारण है कि कर्ज राहत का अनुरोध किया था श्रीलंका के द्वारा और भारत ने उसमें देरी की। वहीं बांग्लादेश के साथ संबंध में भी अभी और संतुलन स्थापित करने की आवश्यकता है, क्योंकि नागरिकता संशोधन अधिनियम के प्रावधानों ने बांग्लादेश को शंका में डाला और पाकिस्तान से अभी भी सीमा पार आतंकवाद का एक बड़ा खतरा मौजूद है। तो इस परिस्थिति में यह आवश्यकता है कि भारत महाशक्ति और जो पड़ोसी देश हैं उनके साथ एक संतुलन को स्थापित करें। तो इस प्रकार हमने पहले संपादकीय के द्वारा अमेरिका भारत के मध्य हालिया टू प्लस टू वार्ता के विभिन्न आयामों पर चर्चा की। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर। दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है पीपल्स कॉन्स्टिट्यूशन, इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper टू में शामिल, इसे अंतर्राष्ट्रीय संबंध के दृष्टिकोण से यह काफी महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? चिली में नए संविधान निर्माण हेतु जनमत संग्रह। अब देखिए, यह जो नए संविधान निर्माण के लिए जनमत संग्रह कराया गया है उसके दो कारण हैं, एक तात्कालिक कारण और दूसरा मूल कारण। पहले बात करते हैं तात्कालिक कारण की। तात्कालिक कारण यह है कि पिछले वर्ष मेट्रो के किराए में चार प्रतिशत की वृद्धि की गई और इस चार प्रतिशत मेट्रो के किराए में वृद्धि के साथ ही चिली में बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन प्रारंभ हुआ। हालांकि यह आंदोलन काफी हद तक अहिंसक था, लेकिन हिंसा की भी छिटपुट घटनाएं वहां पर देखी गई, लेकिन इसका स्वरूप काफी विशाल था। वहीं अगर हम मूल कारणों की चर्चा करें तो देखिए 1973 मतलब 1973 ईस्वी में चिली में सैन्य विद्रोह हुआ और उस सैन्य विद्रोह के द्वारा ऑगस्टो पिनोचे के नेतृत्व में दक्षिणपंथी सरकार का गठन हुआ। अब इस सरकार के द्वारा दो कार्य किए गए। पहला, नए संविधान का निर्माण किया गया और दूसरा, आर्थिक उदारीकरण की नीति अपनाई गई। और इन दोनों कार्यों के द्वारा जो मुख्य कार्य किए गए वो देखें कि जितनी भी सरकारी इकाइयां थी उनका निजीकरण कर दिया गया। स्थानीय व्यवसायियों को जो टैक्स की छूट थी उस टैक्स छूट को समाप्त कर दिया गया। ट्रेड यूनियन पर प्रतिबंध लगा दिया गया। इसका परिणाम यह हुआ कि चिली में आर्थिक असमानता में जबरदस्त वृद्धि होगी। बुनियादी आवश्यकता जैसे शिक्षा और चिकित्सा यह निजी क्षेत्रों के हाथ में चला गया। वहीं जीवन यापन की लागत में वृद्धि हो गई और निजी ऋण के स्तर में भी वृद्धि हो गई। इन परिणामों के प्रभाव स्वरूप लोगों का मन मौजूदा व्यवस्था से खिन्न तो था ही और उसे चार प्रतिशत मेट्रो किराए की वृद्धि ने और बढ़ा दिया। लोग उग्र हो गए और सड़क पर उतर आए। तब सरकार ने समाधान के रूप में नए संविधान निर्माण हेतु जनमत संग्रह की बात की और लोगों ने जनमत संग्रह में नए संविधान निर्माण के पक्ष में मतदान किया।
और अब यह तय हो चुका है कि नया संविधान 2022 तक तैयार हो जाएगा। परंतु इस नए संविधान के समक्ष कुछ मुद्दे हैं। मुद्दा देखें क्या है कि मापचू देशज जनसंख्या के पहचान का मुद्दा और उनके अधिकार का मुद्दा, वहीं लेबर यूनियन निर्माण का मुद्दा, फिर लोगों के जल एवं जमीन पर अधिकार का मुद्दा और निजी पूंजी के अस्तित्व का मुद्दा। तो इस प्रकार हमने दूसरे संपादकीय के द्वारा चिली में हुए जनमत संग्रह के कारणों को देखा। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है think beyond new green body. इस संपादकीय को लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper थर्ड में शामिल विषय संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण और क्षरण, पर्यावरण प्रभाव का आकलन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है प्रदूषण नियंत्रण हेतु नई स्थायी निकाय गठन का सुझाव। तो आखिर यह सुझाव कौन दे रहा है? यह सुझाव दे रही है केंद्र की सरकार। केंद्र की सरकार एक ऐसी स्थायी निकाय के गठन पर चर्चा कर रही है जो ना केवल स्टेबल बर्निंग बल्कि अन्य प्रदूषण को नियंत्रित करने के उपायों को निर्देशित करेगी। अब सवाल यहां पर यह है कि केंद्र सरकार के द्वारा प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए जिस स्थायी निकाय के गठन की बात की जा रही है, तो क्या उसकी आवश्यकता है? यह सवाल इसलिए किया जा रहा है क्योंकि पहले से ही एक संस्था मौजूद है, उसका नाम क्या है? Environment pollution prevention and control authority, जो 20 वर्षों से कार्य कर रही है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा मैंडेटेड यह जो प्राधिकरण है, इस प्राधिकरण का उद्देश्य है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में पर्यावरण प्रदूषण को कम करने के उपाय सुझाना। और यह अथॉरिटी पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा उन्नीस में अधिसूचित की गई है। अब अगर हम इसमें रिप्रेजेंटेशन की बात करें, प्रतिनिधित्व की बात करें, तो इसमें सरकार, उद्योग और नागरिक समाज, इन तीन क्षेत्रों से इसमें व्यक्ति शामिल हैं। अब अगर environment pollution prevention and control authority या ईपीसीए की शक्तियों की अगर हम बात करें तो उसे यह शक्ति है कि अगर उसके निर्देशों का उल्लंघन व्यक्तिगत स्तर पर किया गया है या ऑफिस या प्राधिकारी के द्वारा किया गया है तो वह उसे पुनर्निर्देश दे सकती है या उसके अगेंस्ट क्रिमिनल कंप्लेंट भी दायर कर सकती है। वहीं ईपीसीए ने अपने ग्रेडेड एक्शन प्लान के द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में प्रदूषण नियंत्रण से संबंधित कई उपाय अपनाए हैं। इतना ही नहीं, ईपीसीए ने प्रदूषण नियंत्रण के लिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो फैसले दिए गए हैं उन फैसलों को भी प्रभावित किया है, जिसका एक बड़ा उदाहरण है भारत स्टेज 6 उत्सर्जन मानक की अनिवार्यता। अब यहां यह महत्वपूर्ण है कि ईपीसीए के द्वारा जिन शक्तियों का प्रयोग किया गया है क्या वो काफी हैं, तो उसकी समीक्षा किए जाने की आवश्यकता है। और समीक्षा करने के लिए हमारे पास नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का आंकड़ा यह काफी सहायक होगा। वह कैसे? वह इस प्रकार कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के एक आंकड़े के अनुसार 2017 से 19 के इस अवधि में air pollution prevention and control act के अंतर्गत एक भी मामला दर्ज नहीं हुआ है, जबकि cigarette and other tobacco product act के अंतर्गत 24 मामले दर्ज हुए हैं। और ये जो बात की जा रही है इन दोनों एक्ट के अंतर्गत मामला दर्ज कराए जाने की, तो ये मामला दर्ज नहीं हुआ है कहां पर? दिल्ली में। तो मतलब यह कि 24 मामले दर्ज हो गए हैं cigarette and other tobacco product act के अंतर्गत दिल्ली में, जबकि air pollution prevention and control act के अंतर्गत एक भी मामला दिल्ली में दर्ज नहीं हुआ है। तो अब यहां जरूरत इस बात की है कि चाहे वो केंद्र सरकार हो या न्यायपालिका हो, इस यथार्थ को वो स्वीकार करें कि पर्यावरण प्रदूषण पर नियंत्रण के जो उपाय अपनाए जा रहे हैं उसमें स्थानीय प्राधिकारी या लोगों को शामिल करना अत्यंत ही आवश्यक है। सरकार को तो उस समय भी यह बात समझ जानी चाहिए थी कि जब ईपीसीए ने पंजाब सरकार को यह निर्देश दिया था कि स्टबल बर्निंग किसान ना करें, इसके लिए उनको आप क्षतिपूर्ति दें, तो पंजाब सरकार ने हाथ खड़े कर लिए और उन्होंने बात की कि जो स्टबल बर्निंग से संबंधित क्षतिपूर्ति है वह केंद्र सरकार दे, पंजाब सरकार उसे नहीं देगी। इतना ही नहीं, केवल बात प्रदूषण पर नियंत्रण की नहीं है या पर्यावरण प्रदूषण पर नियंत्रण की नहीं है, बल्कि राज्यों के मध्य जब जल वितरण पर सुप्रीम कोर्ट के निर्णय दिए गए हैं तो उस निर्णय को जब लागू कराने का समय आया तब न्यायपालिका और केंद्र सरकार की सीमाएं दिखी हैं। तो अब जो बात हो रही है कि जो भी निर्णय किए जाते हैं या जो भी नीतियां बनाई जाती है तो उसमें स्थानीय प्राधिकारियों को शामिल करने की अत्यंत आवश्यकता है। अब जरा स्टेबल बर्निंग की बात देखें। स्टेबल बर्निंग से संबंधित जो राज्य हैं वहां पर यह देखा गया है कि वहां पर एक खास प्रकार का फसल पैटर्न है और जो फसल पैटर्न है वह भी किसके कारण है? वह है मिनिमम सपोर्ट प्राइस के कारण। तो मतलब यहां पर यह है कि अगर स्टबल बर्निंग को रोकना है तो फसल पैटर्न को चेंज करना पड़ेगा और फसल पैटर्न को अगर चेंज करना है तो उसके लिए एमएसपी नीति की भी समीक्षा किए जाने की आवश्यकता है, ताकि जो किसान है वो चावल और गेहूं से अलग उत्पादन करें, उसकी ओर आकर्षित हों, और वह भी तब हो सकता है जबकि स्थानीय प्राधिकारियों को उसके अंतर्गत शामिल किया जाए। तो कुल मिलाकर यहां पर सार यह है कि पर्यावरण प्रदूषण से संबंधित जो नीतियां बनाई जा रही है, जो निर्णय लिए जा रहे हैं, वह निर्णय दिल्ली में ना लिए जाएं, वह निर्णय केंद्र सरकार की तरफ से ना हो, बल्कि उसमें स्थानीय प्राधिकारियों को भी शामिल किया जाए। चलिए अब हम बढ़ते हैं आज के अपने प्रश्न की ओर। प्रश्न है कि निम्न में से किस देश की पूर्वी सीमा पर एंडीज पर्वतमाला है?
चार ऑप्शन है, option A Chile, option B Argentina, option C Paraguay और option D Bolivia. Comment section में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.